आप सभी लोगों को अभी तक तो पता ही चल गया होगा ये वाला पेपर 100% रियल पेपर है। जी हाँ, ये वाला 100% टोटली रियल पेपर है और आप सभी लोगों को सबसे पहले हमारे चैनल Toppers solution पर ये पेपर देखने मिलेगा, ठीक है। अब बहुत सारे यूट्यूब चैनल I guess हमने भी इस पेपर को डाल दिया है और इस पेपर का पूरा का पूरा पेपर हम लोगों ने आप लोगों को दिखा दिया है। अब बारी आती है, बच्चे कह रहे थे भैया सॉल्यूशन कब आएगा, तो सॉल्यूशन इसी वीडियो में है और ये वीडियो जो होगी पार्ट वन होगी, पार्ट वाइज पार्ट आएंगी, जैसे जैसे सॉल्यूशन आगे का बनता जाएगा वैसे वैसे हम आप लोगों को सॉल्यूशन देते जाएंगे। और इस वीडियो में हम टारगेट रखते हैं आप सभी लोगों से कि अगर आप लोगों ने इस वीडियो को देखकर थर्टी एट थाउजेंड सब्सक्राइबर करवा दिए तो नेक्स्ट पार्ट और जल्दी आ जाएगा, जितने जल्दी हम कोशिश करेंगे लाने का। तो सबसे पहले हम सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प आप लोग देखिए, अब इनका सॉल्यूशन करते हैं। सबसे पहले वन मीटर सेकंड प्रारंभिक वेग तथा वन मीटर सेकंड इंड स्क्वायर त्वरण के त्वरित पिंड का एक सेकंड पश्चात वेग क्या होगा। तो इसका आंसर तो मुझे माफ़ करिएगा, इसका आंसर, इसका आंसर हमें नहीं मिल पाया। इसका आंसर अगर आप लोगों को पता हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं आप लोगों का पर, पृथ्वी तल से किसी पिंड को अधिकतम दूरी पर प्रक्षेपित करने हेतु प्रक्षेप कोण होना चाहिए, तो वो होना चाहिए 45 डिग्री का। जी हाँ, 45 डिग्री का। बहुत सारे बच्चे 90 डिग्री लगा जाते हैं, जी नहीं, 90 डिग्री नहीं होता है, 45 डिग्री होता है। ओके, पृथ्वी के केंद्र पर गुरुत्वाकर्षण का मान शून्य होता है। इसका आंसर तो अधिकतम बच्चों को पता होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। एंड अब फोर्थ वाला आंसर आता है, फोर्थ वाला आंसर भी हमें नहीं मिला है, इसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे। अगर हमें जैसे ही मिलता है तो हम इसको अपलोड कर देंगे अपने व्हाट्सअप चैनल पर, WhatsApp Group पर। तो WhatsApp Group जाकर ज्वाइन हो जाइए, आप सभी लोगों से दरख्वास्त है, ठीक है। जल्दी से जाकर ज्वाइन हो जाइए WhatsApp Group पे। ओके, अब पांचवा वाला सवाल आ जाता है आप लोगों का एमसीक्यूज़ का हंड्रेड परसेंट रियल पेपर का। और जी हाँ, अगर विश्वास नहीं हो रहा है तो इस पेपर को देखकर चले जाओ और आप लोग आकर बोलोगे कि भैया हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई जो हमने इस पेपर को सीरियसली नहीं पढ़ा। जी हाँ, ये हंड्रेड परसेंट रियल पेपर है आप लोगों का और विथ सॉल्यूशन के लिए ए, के साथ कोई दे रहा है तो वो सिर्फ एक ही चैनल है Toppers solution. तो जल्दी से जल्दी थर्टी एट थाउजेंड सब्सक्राइबर करवा दो आप सभी लोग। नेक्स्ट पार्ट और जल्दी लाने की हम कोशिश करेंगे। तो अब आता है, यदि मशीन एक घंटे में three point six into ten to the power five joule कार्य करती है तो इसकी शक्ति होगी। जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि एक किलोवाट एक के जी वॉट बराबर कितना होता है, three point six into ten to the power five. अब के जी हटा देंगे तो कितने, तीन जीरो और बढ़ जाएंगे, यानी कि एक हज़ार वॉट बराबर आंसर हो जाएगा। कुछ बच्चे थर्टी सिक्स वॉट लगा देंगे, तीन सौ वॉट लगा देंगे, जी नहीं, एक हज़ार वॉट आंसर है आप सभी लोगों का इसका, ठीक है।
अब आते हैं किसी गतिशील पिंड पर कोई नेट बाह्य बल कार्यरत नहीं है, इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो मेरे हिसाब से ये वाला कथन सत्य होगा कि पिंड का वेग धीरे धीरे कम होगा। ओके, तो आंसर आप लोगों का ये रहा। एमसीक्यूज़ के सारे आंसर हो गए और इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। दो आंसर नहीं मिले, पहला वाला और चौथा वाला, बाकी तो चार के आंसर मिल गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इन दोनों की भी कोशिश करेंगे, इन दोनों का आंसर आ जाए आप लोगों का। चलिए अब आ जाते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। रिक्त स्थान की पूर्ति सबसे पहले एक समान त्वरित गति से परिवर्तन की दर एक समान होती है, तो इसका आंसर होगा आप सभी लोगों का पहले वाले का वेग। जी हाँ, वेग जो रहेगा इसमें आंसर आएगा बीच में रिक्त स्थान के आप लोगों का, मैं लिख देता हूँ पहले वाले में, पहले वाले में आप लोगों का आएगा वेग, ठीक है, पहले वाले में वेग आएगा आप लोगों का। एंड सेकंड वाले में आएगा आप सभी लोगों का एक सेंटीमीटर भुजा के घन का आयतन, तो एक की one into ten to the power minus six, जी है, ठीक है, यही होगा आंसर आप लोगों का। और ये रहा आप लोगों का आंसर, यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, एंड फिर आता है आप सभी लोगों का क्वेश्चन नंबर थर्ड सेकंड वाले का कि किसी छड़ वस्तु पर वेग उस छड़ स्थित स्थान समय ग्राफ की प्रवणता, प्रवणता, प्रवणता के बराबर होगा। प्रवणता आएगा यहाँ पर, और आप लोग प्रवणता की स्पेलिंग देख सकते हैं, ये रही प्रवणता, ठीक है, ये रही प्रवणता, ये ता लिखा हुआ है, वाह सम-, मत समझिएगा, ठीक है। एंड अब आते हैं फोर्थ वाले क्वेश्चन पर। फोर्थ वाला क्वेश्चन है कि संवेग में परिवर्तन की दर, संवेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो आवेग कहते हैं। ओके, संवेग में परिवर्तन की दर को आवेग कहते हैं। एंड फिर आता है आप लोगों का पांचवा वाला क्वेश्चन। पांचवा वाला क्वेश्चन आता है कि किसी वस्तु का उसके गतिक जड़त्व के माप होता है, किसी वस्तु का द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान जो होगा आप लोगों का, द्रव्यमान जो होगा उसकी गतिक जड़त्व की माप होती है, ठीक है। अब फिर किसी पिंड को अनंत से गुरुत्वीय स्थितिज बिंदु तक लाने में किया गया कार्य गुरुत्वीय, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहलाता है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा कहलाता है। ये दो नंबर में सवाल आता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट रियल पेपर में इसका एक नंबर में फिल इन द ब्लैंक पूछा गया है आप सभी लोगों से। ओके, अब आते हैं आप सभी लोगों की मैचिंग पर। मैचिंग जो है अभी हाल में ये इतनी ही मैचिंग मिली हैं जो आप सभी लोगों को स्क्रीन पर दिख रही हैं, ठीक है। अगर दिख रही हैं तो आप लोग इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एंड फिर आ जाते हैं एक वाक्य एक शब्द में उत्तर लिखिए, ठीक है। कोई त्वरित गति वृत्ताकार कब होगी? तो कोई त्वरित गति वृत्ताकार कब होगी? तो इसके आंसर काफ़ी मुश्किल से मिले। तो कोई त्वरित गति वृत्ताकार होगी यदि वस्तु की गति की दिशा लगातार बदलती रहे, कि मतलब त्वरित गति जब होगी त्वरित गति वृत्ताकार कब होगी? जब वस्तु की दिशा जो है लगातार बदलती रहे। जैसे कि आप लोगों ने मैराथन दौड़ते हुए देखा होगा टीवी पे, वो ऐसे वृत्ताकार होती है तो वो एथलीट दौड़ता रहता है तो उसकी गति परिवर्तित रहती है, तो उसकी वृत्तीय त्वरित गति जो रहती है वो वृत्ताकार गति में बदलती रहती है। ओके, एंड अब आ जाते हैं आप लोगों के नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का फोर्थ वाला, कि कोई त्वरित गति परवलयाकार कब होगी? कोई त्वरित गति परवलयाकार कब होगी? पाँच नंबर में से एक नंबर का सवाल है, तो ये देख सकते हैं आप कि कोई त्वरित गति परवलयाकार होगी जब वस्तु का वेग एक ऊर्ध्वाधर दिशा में प्रारंभिक वेग के सापेक्ष किया जाता है। ठीक है, एंड फिर आप लोगों का फोर्थ हाँ, त्वरित गति हो गया। और आप सभी लोगों का सेकंड थर्ड वाला कि मेज पर दस किलोग्राम दस ग्राम की सॉरी दस ग्राम की द्रव्यमान की किसी पुस्तक पर अभिलंब प्रतिक्रिया का मान कितना होगा? अभिलंब प्रतिक्रिया का मान कितना होगा? तो नाइन आप लोगों का आंसर आएगा नाइन पॉइंट एक न्यूटन। नाइन पॉइंट इसकी पूरी कैलकुलेशन होती है, लेकिन आप सभी लोग नाइन पॉइंट एट न्यूटन लिखें क्योंकि एक शब्द में पूछा गया है आंसर। ओके, अब आ जाते हैं फोर्थ वाले क्वेश्चन पर। फोर्थ वाला क्वेश्चन आप सभी लोगों से क्या पूछा गया है, दो शून्य तो सदिश राशियों का सदिश गुणा कब शून्य होगा? तो इसके तीन आंसर हैं। मैंने एक लिखा है कि जब दो सदिश एक दूसरे के समांतर हो, यहाँ पे लंबवत लिख सकते हैं, और जब दो शून्य सदिश एक दूसरे से गुणा हो तो शून्य सदिश प्राप्त होगा आप सभी लोगों का। ओके, एंड फिर आप लोगों का आएगा चंद्रमा को पृथ्वी के आपस आसपास वृत्तीय कक्षा में चक्कर लगाने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल कहाँ से प्राप्त होता है? तो पृथ्वी, इसका आंसर होगा पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण और से बल प्राप्त होता है। चलिए, मैंने आप सभी लोगों को चार क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए हंड्रेड परसेंट रियल पेपर के। एंड अब आ जाते हैं पाँच नंबर के सत्य सत्य पर। पाँच नंबर के सत्य सत्य का आंसर ये रहे आप सभी लोग के। पहले का दूसरा वाला बस असत्य हो जाएगा, बाकी सब सत्य हैं। आप सभी लोग देख लीजिए, मैं क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ। एंड इसकी PDF तो आप सभी लोगों को I guess मिल ही गई होगी। एंड सॉल्यूशन की PDF चाहिए तो आप सभी लोग ज्वाइन कर सकते हैं हमारा WhatsApp Group. और ठीक है, और थर्टी एट थाउजेंड सब्सक्राइबर तो करवा ही दें, जिससे कि मैं बाकी दो नंबर और तीन नंबर के सवाल का सॉल्यूशन लाकर आप सभी लोगों को बता सकूँ। चलिए मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी नई वीडियो के साथ, तो और जितना मैंने टारगेट दिया है उसे पूरा ज़रूर करना। ओके, और मैं आता हूँ आप सभी लोगों से किसी नई वीडियो में मिलने।